नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो बीए के हिंदी के होने वाले हैं और सारे ऑब्जेक्टिव बेस के होने वाले हैं, क्योंकि मैक्सिमम यूनिवर्सिटियों में नई शिक्षा नीति के आने के बावजूद भी बहुत सारी यूनिवर्सिटी है जो ऑब्जेक्टिव बेस पे यानी कि बहुविकल्पीय वाले क्वेश्चन का जो है वो एग्जाम पैटर्न बना रहे हैं, यानी कि जो क्वेश्चन पेपर आने वाला है ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में वो क्वेश्चन पेपर है ऑब्जेक्टिव टाइप का। तो उसी के हिसाब से मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में क्वेश्चन और आंसर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखेंगे तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि टॉप लेवल के क्वेश्चन आपको काफ़ी एग्जाम में मदद मिलेगी इन सारे क्वेश्चनों से जो मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और ये एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। अगर बीच में स्किप करेंगे, बीच में भाग जाएंगे वीडियो छोड़ के, तो आप लोगों को हो सकता है कि प्रॉब्लम आए क्योंकि समझने में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो छात्र चैनल पर पहली बार आए, क्योंकि इस चैनल पे आपको पर डे क्लासेस प्रोवाइड की जाती है जो आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टॉप लेवल के हैं। पहला क्वेश्चन आज के इस वीडियो का है जो कि हिंदी का है, हिंदी साहित्य का, ध्यान दीजिएगा। लिखा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के पिता का क्या नाम था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के बारे में आप, आप लोगों को मालूम होगा, हाई स्कूल में और ए, आप लोग इंटरमीडिएट में, बीए में, तो आप लोग इनको इनका नाम तो सुना ही होगा, ठीक है। ये कि प्रमुख लेखक है, ठीक है, ये कभी अपनी भाषा में जो भी कह सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन है कि रामचंद्र शुक्ल जी के पिता का क्या नाम था। आपको ऑप्शन मिल जाएंगे भीमानंद, ठीक है, पहला ऑप्शन है भीमानंद शुक्ल, दूसरा है चंद्र, ठीक है, चंद्रबली शुक्ल, और सी नंबर है राजबली शुक्ल, और डी नंबर देवदास। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ये आपके एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि जब आप सभी को मालूम है कि कुछ यूनिवर्सिटियों में पहले से कई सालों से ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं, तो हो सकता है इस बार भी ये आप लोगों के एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है, तो ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आपको बिना देरी के बता देता हूँ, ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जो पिता का नाम है वो चंद्रबली शुक्ल जी है, ध्यान देखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रामचंद्र शुक्ल का जन्म किस जिले में हुआ था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे बाराबंकी, फैजाबाद, बस्ती, गोंडा। तो रामचंद्र जी जो हैं उनका जो जन्म हुआ था वो जिला, वो बस्ती जिले में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। ये सारे जो क्वेश्चन मैं आज की इस वीडियो में बता रहा हूँ ये पिछले सालों में पूछे गए थे, तो उस, उस पिछले साल भी मैंने ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को बताए थे, ध्यान रखिएगा, पिछले साल भी बताए थे, तो इस बार भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं रिपीटेड क्लास आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो रामचंद्र शुक्ल जी का जो जन्म है वो बस्ती जिले में हुआ था, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब हुआ था। तो अब यहाँ पर बात हो रही कि रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं उनका जन्म किस सन में हुआ था। सिंपल सा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र जी शुक्ल जी जो हैं उनका जन्म है अट्ठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे डी नंबर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रामचंद्र शुक्ल की माता किस घराने की कन्या थी, यानी कि विवाह से पहले की बात कही जा रही है, ठीक है। तो ऑप्शन मिल जाएंगे ए नंबर सूरत, गुजरात, गाना, काशी, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गाना, ठीक है, गाना घराने की कन्या थी शादी से पहले, ठीक है, इसलिए उनको कन्या का नाम दिया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से शुक्ल जी का विवाह किस उम्र में हुआ था? यानी कि जो आचार्य रामचंद्र जी शुक्ल जी हैं उनका जो विवाह है या फिर उनकी जो मैरिज है वो किस उम्र में या किस एज में हुई थी, हो गया था, ठीक है, उनका विवाह। तो ऑप्शन मिल जाएंगे पंद्रह, इक्कीस, बारह, अट्ठारह। तो जो रा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं उनका जो विवाह है वो बारह वर्ष की अवस्था में यानी बारह वर्ष की आयु में ही उनका विवाह हो गया था। ध्यान दीजिएगा, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निबंध लेखन की शुरुआत कब की थी? ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आचार्य रामचंद्र जो चंद्र शुक्ल जी हैं, ठीक है, ये एक निबंधकार भी हैं। तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ चार और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ एक। तो जो रामचंद्र शुक्ल जी हैं, ठीक है, इन्होंने निबंध जो लिखना शुरू किया था, ठीक है, इसकी शुरुआत की थी वो सन उन्नीस सौ चार से की थी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अगला क्वेश्चन है कि रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने भागों में बांटा है? यानी कि इनके अनुसार, यानी रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने भाग में डिवाइड किया गया है, यानी कि इन्होंने अपने हिसाब से कितने भागों में माना है। तो ऑप्शन मिल जाएंगे पाँच चार, ठीक है, पाँच दस चार दो। ऑप्शन यहाँ पर ए बी सी डी करके दिए गए हैं। इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेवन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार, ठीक है, इन्होंने चार भागों में डिवाइड या फिर इन्होंने बांटा है, ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेम काव्यों में प्रायः किसे प्रेम का प्रवर्तक दिखाया जाता है? तो प्रेम काव्यों में प्रायः जो किस प्रेम का प्रवर्तक दिखाया जाता है उसका जो नाम है वो है अर्थलोभ। पहला है ऑप्शन मिल जाएगा अर्थलोभ को, दूसरा है ज्ञान लोभ को, तीसरा है रूप लोभ को, और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो जो क्वेश्चन नंबर आठ है उस क्वेश्चन नंबर आठ का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ज्ञान लोभ को। ध्यान दीजिएगा, बी नंबर राइट आंसर होगा, ज्ञान लोभ को, ठीक है, प्रेम का प्रवर्तक दिखाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संपादक जीवन की शुरुआत किस पत्रिका से की थी? यानी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं, ठीक है, इन्होंने संपादक यानी कि जो रचना है, ठीक है, संपादक करना है, यानी कि जो पत्रिका है, ठीक है, वो उसका शुरुआत किस पत्रिका से की थी, उसका क्या नाम है, ठीक है, जब इन्होंने संपादन स्टार्ट किया, ठीक है, जब पुस्तकें लिखी या फिर आप लोग कह लीजिए इन्होंने रचनाएं की, तो इन्होंने संपादक किससे शुरुआत की थी? तो ऑप्शन को आपको मिल जाएंगे आनंद कदम्बिनी, ब्राह्मण, हंस, प्रतीक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्होंने Anand, option number right answer A A हो जाएगा, आनंद कन, ठीक है, कदम्बिनी नाम की पत्रिका से इन्होंने शुरुआत किया था, संपादक का काम शुरू किया था, ठीक है, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, चलिए हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी किस आयु में हिंदी शब्द सागर की रचना में सहायक होकर काशी आ गए? तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं पैंतीस, छत्तीस, पैंतालीस, पच्चीस। तो ये पच्चीस वर्ष की आयु में हिंदी शब्द सागर की रचना में सहायक होकर ये काशी आ गए थे। राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा डी नंबर, याद रखिएगा twenty five year. Okay, next question है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की माता के निधन के समय उनकी अवस्था कितनी थी? यानी कि जब आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की माता का देहावसान या निधन हो गया था तब उनकी उम्र क्या थी, किस एज में के थे? तो ऑप्शन आपके पंद्रह, नौ, बीस, इक्कीस, ग्यारह। तो वो इनकी जो अवस्था थी या फिर इनकी उम्र जो थी, ठीक है, वो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में जिन छात्रों को मालूम हो वो बेशक कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक ठीक है। ये क्वेश्चन अगर आप लोगों को मालूम है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। एक आध क्वेश्चन आप लोग कमेंट करके गेस भी करिएगा, फिलहाल नहीं आएगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, या फिर इसी कमेंट में आप लोग पूछेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग गेस करिए, ठीक, क्या होगा, पंद्रह वर्ष, नौ वर्ष और बीस वर्ष और ग्यारह वर्ष, ठीक है, आप लोग ट्राई करिएगा फिलहाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे, ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिएगा, ठीक है। लिखा है कि रस मीमांसा किसकी कृति है? रामकुमार वर्मा की, जयदेव की, रामचंद्र शुक्ल जी की, हजारी प्रसाद जी की, ठीक है। तो जो रस मीमांसा है वो जो कृति है, आप सभी को मालूम है कि उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल जी की रस मीमांसा कृति है, ठीक है, याद रखिएगा। बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ देंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम है, यानी कि जो रामचंद्र शुक्ल जी का जो निबंध संग्रह था उसका क्या नाम है? ऑप्शन मिल जाएगा विचार विधि, श्रद्धा भक्ति, चिंतामणि, जायसी। क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा चिंतामणि, यानी कि सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। उनके निबंध संग्रह का नाम था चिंतामणि, याद रखिएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है कि आपके पाठ्यक्रम में, यानी कि जो भी बीए के छात्र हैं फर्स्ट ईयर वाले, उनके पाठ्यक्रम में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कौन सा निबंध है या फिर कौन सा निबंध संकलित है? क्रोध, लोभ और प्रीत, प्रतिष्ठा, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वो हो जाएगा लोभ और प्रीति नामक जो निबंध है वो बीए फर्स्ट ईयर के पाठ्यक्रम में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का संकलित है, याद रखिएगा, ठीक है, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जायसी ग्रंथावली किसकी कृति है, यानी कि जो जायसी ग्रंथावली की जो रचनाकार हैं वो कौन है इनमें से? जैनेन्द्र, रामचंद्र शुक्ल, यशपाल, घनानंद। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल जी जायसी ग्रंथावली कृति के रचनाकार हैं, ठीक है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्थित भेद में प्रिय या अच्छी लगने वाली वस्तु के संबंध में इच्छा कितने प्रकार की होती है? आठ प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है, चार प्रकार की होती है, तीन प्रकार की होती है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार स्थित भेद, ठीक है, स्थित भेद में प्रायः अच्छी लगने वाली वस्तु के संबंध में इच्छाओं की जो संख्या है वो हो, ठीक है, इच्छाओं की जो संख्या वो दो है, यानी कि इच्छा कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है इस स्थिति के अनुसार और रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार दो। बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर, याद रखिएगा दो, ठीक है, बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि आचार्य रामचंद्र जो चंद्र शुक्ल जी हैं ये किसे गद्य की कसौटी मानते हैं? कविता को, उपन्यास को, नाटक को, निबंध को। तो इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये जो है वो निबंध को मानते हैं क्योंकि ये कि प्रमुख निबंधकार के नाम से फेमस है, इसलिए ये जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निबंध, ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है, गद्य की कसौटी को मानते हैं निबंध को। ओके, अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कविता क्या है, निबंध के लेखक कौन है। एक, एक जो कृति है या फिर आप जो कह सकते हैं एक जो रचना है जिसका नाम है कविता क्या है, ठीक है, ये एक प्रकार का निबंध है और इसके लेखक कौन है ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो मैं आप लोगों को बता ही दे रहा हूँ। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये चार ऑप्शन है, इसमें राइट आंसर हो जाएगा Ramchandra Shukla, B number. Okay, चलिए बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लोक के विषय कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, लोभ के, सॉरी, लोभ के विषय कितने प्रकार के होते हैं। आपको ऑप्शन मिल जा रहे हैं पाँच, दो, आठ, चार। तो लोभ के विषय की जो संख्या होती है, ठीक है, वो कितने प्रकार के होते हैं, वो होते हैं दो। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे बी नंबर, यानी कि दो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, यानी कि ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है कि लोभ का सबसे प्रशस्त रूप वह है जो रक्षा मात्र की इच्छा का प्रवर्तक होता है। ध्यान दीजिएगा, लोभ का सबसे प्रशस्त रूप वह है जो रक्षा का मात्र, ठीक है, रक्षा मात्र की इच्छा का प्रवर्तक होता है। ये जो पंक्ति है किसकी है या फिर किसने कहा है या फिर ये किसका है, ठीक है, ये सेंटेंस या फिर एक पंक्ति, ठीक है। ऑप्शन आपको मिली जा रहे हैं भारतेंदु, अज्ञेय, रामचंद्र शुक्ल, यशपाल। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, बीस नंबर का रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है, Acharya Ramchandra Shukla, Ramchandra Shukla C number select करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि तुलसी ग्रंथावली किसकी कृति है? निराला, महादेवी, रामकुमार और रामचंद्र शुक्ल। क्वेश्चन का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, बिना देरी के मैं आपको बता देता हूँ।
अगला क्वेश्चन है कि शुक्ल जी को किस क्षेत्र में सर्वाधिक ख्याति प्राप्त हुई, यानी कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं उनको किस डिपार्टमेंट में या किस क्षेत्र में सबसे अधिक ख्याति या फिर उनको आप लोग ख्याति अपनो प्रसिद्धि आप लोग कह सकते हैं, उनको सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध किस क्षेत्र में हुए या उनको किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा प्रसिद्धि या ख्याति प्राप्त हुई है, आलोचना में, उपन्यास में, कविता में, व्यंग्य में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 22 नंबर का क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आलोचना में, ठीक है, इनको सर्व सबसे अधिक ख्याति मिली है, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा आलोचना में। ओके, चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि शुक्ल जी 3 वर्ष कहाँ के मिशन स्कूल में ड्राइविंग टीचर रहे हैं। शुक्ल जी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अपने जीवन काल में इन्होंने कुछ साल जो थे इन्होंने ड्राइवरिंग में भी बिताए हैं, जो कि मैं आपको इस क्वेश्चन के माध्यम से जानकारी दे रहा हूँ। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो, जो थे उन्होंने 3 वर्ष तक मिशन स्कूल में ड्राइविंग टीचर रहे, ठीक है, ड्राइविंग टीचर, ठीक है, याद रखिएगा ड्राइविंग यानी कि कला के टीचर, ठीक है, अमेरिका में, इंग्लैंड में, लंदन में, इंडिया में, ठीक है। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा 23 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लंदन में ये ड्राइविंग यानी कला के टीचर भी रहे हैं 3 वर्ष तक, सॉरी लंदन में है, ठीक है, B C number right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राप्ति या ठीक है संदेह के इच्छा कितने प्रकार की होती है, संदेह के इच्छा कितने प्रकार की होती है, 2 5 4 7। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 24 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 2, ठीक है, वो 2 प्रकार की होती है, प्राप्ति या संदेह, 2 number A number right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लोभियों का दमन योग्य योगियों के दमन से किसी प्रकार कम नहीं होता है, ये कथन किसका है। ऑप्शन मिल गए हैं, ऑप्शन का जो राइट है क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ आचार्य रामचंद्र शुक्ल हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि चिंतामणि के किस भाग पर शुक्ल को, ठीक है, शुक्ल जी को मंगला प्रसाद पारितोषिक मिला था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट लीजिएगा, आपके एग्जाम में आने के पूरे के पूरे चांसेस हैं। आपके एग्जाम में आ सकता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल, शुक्ल जी को, ठीक है, चिंतामणि की किस भाग पर पारितोषिक, ठीक है, मंगला पारितोषिक अवार्ड या पारितोषिक मिला था, ठीक है। तो ये भाग 2, भाग 3, भाग 4, भाग 1, तो ये जो ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भाग 1 पे मिला था, राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे हम डी नंबर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से हिंदुस्तानी का उद्गम के लेखक कौन है। सिंपल सा क्वेश्चन का राइट आंसर है रामचंद्र शुक्ल, याद कर लीजिएगा, हिंदी का उद्गमन, ठीक है, हिंदुस्तानी का उद्गम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामचंद्र शुक्ल का जन्म बस्ती जिले के किस गांव में हुआ था? महाराजपुर में, अगोना में, गौसपुर में, रामपुर में। तो आप सभी को मालूम कि बस्ती जिले में तो हुआ ही था, ठीक है। और ये बताया जा रहा है किस गांव में हुआ था, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अगोना में हुआ था, ठीक है, अगोना गाँव में या विलेज में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। लिखा है कि किस नरेश ने तुलसी के अध्ययन में सहयोग के लिए इन्हें बुलाया था, ठीक है। तो बरेली के नरेश ने, आजमगढ़ के नरेश ने, बलिया के नरेश ने, अलवर के नरेश ने। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अलवर के नरेश ने इन्हें अध्ययन के सहयोग के लिए इन्हें बुलाया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है कि दया मनुष्य, ठीक है, दया मनुष्य मात्र का धर्म है और प्राणी मात्र उसके अधिकारी हैं, ये कथन किसका है? ऑप्शन आपको दिख रहे हैं अजय हजारी प्रसाद, यशपाल, रामचंद्र शुक्ल जी, भारतेंदु। राइट आंसर हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दया मनुष्य मात्र का धर्म है और प्राणी उसके अधिकारी हैं, ये कथन रामचंद्र शुक्ल जी का है। तो रामचंद्र शुक्ल जी से संबंधित जो टॉप लेवल क्वेश्चन थे वो थर्टी मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हालांकि इनसे संबंधित और भी क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन जो टॉप को इंपॉर्टेंट लगे वही मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ। और भी इसी तरह के क्वेश्चन और कौन से लेखक से, कौन से कवि के, कौन से सब्जेक्ट का चाहिए, कमेंट सेक्शन में और बताएं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो जाइए, बहुत ही जानकारी वहाँ पर आपको मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम, तो ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। Bye bye.